Assalam o Alaikum Students, आज PPSC के लेक्चर नंबर की हम MCQ series start करने जा रहे हैं। तो अब मैंने अपना मेथड थोड़ा चेंज किया, मैंने MCQs को स्टार्ट कर दिया है। तो पहले मैं कंसेप्ट को स्टडी कर रहा था, लेकिन अब मैंने ये सोचा कि टाइम काफ़ी कम है, इसलिए बेहतर यही है कि हम MCQs पे फोकस करें और जो MCQs के वो कंसेप्ट उसको साथ साथ ही स्टडी करते चले जाएं, तो ये ज़्यादा बेहतर होगा। तो इसलिए आज आज से हम MCQs की सीरीज़ हम स्टार्ट करने जा रहे हैं और आपको रोज़ाना या एक दिन के वक्फे के बाद MCQs मिलेंगे विद एक्सप्लेनेशन। तो चलिए अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा लेक्चर नंबर वन होगा। तो हमारा फर्स्ट MCQ है, the resistance of a P N junction is forward in forward bias is. तो वो पूछ रहा है कि PN junction जब फॉरवर्ड बाइस होता है तब उसकी रेजिस्टेंस क्या होती है। तब उसकी रेजिस्टेंस <coughs> तब उसकी रेजिस्टेंस क्या होती है, लो होती है। तो ये इसका करेक्ट आंसर है, लो। तो इसका इसकी रीज़न ये है कि a small increase in voltage shows large increase in forward current. जब फॉरवर्ड बायस होता है तब हम थोड़ा सा भी वोल्टेज देते हैं तो बहुत ज़्यादा जो करंट में लार्ज इंक्रीज होता है। This shows resistance in is low in PN junction when forward biased and vice versa. तो रिवर्स बायस में इसका उल्टा होगा। The reverse biasing in junction increases the potential increases the potential barrier. दूसरा हमारे पास पॉइंट है कि जब रिवर्स बायसिंग होती है तो तब क्या होता है, पोटेंशियल बैरियर क्या होता है, इंक्रीज होता है। सेकंड MCQ है, the P side of a junction diode is earth and the N side is given a potential of minus two volt. The diode will, तो वो पूछ रहा है कि हमने जो जंक्शन की जो साइड उसको हमने क्या किया हुआ है। तो एक हमारे पास जो सेमी PN junction उसकी जो पी साइड को हमने अर्थ किया हुआ है और उसके एन साइड को हमने नेगेटिव टू नेगेटिव वो माइनस टू वोल्ट का हमने पोटेंशियल दिया हुआ है। तब जो PN junction है वो ब्रेक डाउन हो जाएगा, वो कंडक्ट करेगा, नहीं कंडक्ट करेगा या कंडक्ट पार्शियली करेगा। तो इसका आंसर है कंडक्ट करेगा। अब इसकी रीज़न भी यहाँ नीचे देख लेते हैं, इसकी रीज़न क्या है। Since the P side of a junction is earth means zero volt, क्योंकि अगर हमने पी साइड को अर्थ किया इसका मतलब जीरो वोल्ट है, और जीरो वोल्ट भी क्या होता है, पॉजिटिव वोल्ट होता है।
And the N side is given negative potential of minus two volt. This is forward biasing. तो इसको हम क्या कर रहे हैं, फॉरवर्ड बायस कर रहे हैं, क्योंकि जीरो वोल्ट पोटेंशियल वो पॉजिटिव वोल्ट है और इसको हमने पी वो टर्मिनल से कनेक्ट किया हुआ है, और जो माइनस टू वोल्ट है ये नेगेटिव वोल्ट है और इसको हमने एन साइड से कनेक्ट किया हुआ है। तो फॉरवर्ड बायस में क्या होता है कि पी साइड को पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट करते हैं, यानी हाई पोटेंशियल से कनेक्ट करती हैं या पॉजिटिव पोटेंशियल से कनेक्ट करते हैं, और जो एन साइड होती है उसको नेगेटिव पोटेंशियल से कनेक्ट करते हैं या लो पोटेंशियल से कनेक्ट करते हैं। तो इसलिए अगर आप उसकी पी साइड को अर्थ कर दें और दूसरी साइड जो एन साइड उसको माइनस टू वोल्ट या नेगेटिव पोटेंशियल दे, तब भी जो हमारा पी एन जंक्शन होगा वो कंडक्ट करेगा, क्योंकि वो फॉरवर्ड बायस की कंडीशन में चला जाता है। This is forward biasing because in forward biasing the P side is given positive voltage and N side given negative voltage, and in forward biasing the junction conducts. तो तीसरा एमसीक्यू हमारे पास, एमसीक्यू नहीं, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। A transistor is made up of doped semiconductors. तो ट्रांजिस्टर किससे मिलकर बना होता है? सेमीकंडक्टर से मिलकर बना होता है। A transistor is a semiconductor device that consists of two PN junction diodes and three electrodes, emitter, base and collector. The word transistor comes from the two different combination of words as transfer and resistor. तो ये दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है, एक ट्रांसफर और resistor. There are two types of transistor, ये भी आपने याद रखना है। ट्रांजिस्टर की टू टाइप्स होती हैं, पीएनपी और एनपीएन। तो ये एमसीक्यू में आते हैं। तो अब हमारा जो फोर एमसीक्यू है वो है when the conductivity of a semiconductor is only due to the breaking of covalent bonds, the semiconductor is। तो क्वेश्चन में ये पूछ रहा है कि when the conductivity of semiconductor, यानी कि सेमीकंडक्टर क्या कर रहा है, करंट को पास कर रहा है, किस वजह से पास कर रहा है? Due to the breaking of covalent bonds. सिर्फ और सिर्फ कोवलेंट बॉन्ड्स की ब्रेकिंग की वजह से वो करंट को पास कर रहा है। तो हमने बताना है कि वो सेमीकंडक्टर कौन सा सेमीकंडक्टर है, क्या वो डोनर है, क्या वो एक्सेप्टर है, क्या वो इंट्रिंसिक है, क्या या एक्सट्रिंसिक है। एक्सट्रिंसिक जो सेमीकंडक्टर होता है वो इम्प्योर होता है और इंट्रिंसिक क्या होता है वो प्योर होता है। तो इसका आंसर है इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर, क्योंकि जो प्योर सेमीकंडक्टर होता है उसमें हम कोई इम्प्योरिटी ऐड नहीं करते, तो इस वजह से उसकी जो कंडक्टिविटी होती है वो कोवलेंट बॉन्ड्स की ब्रेकेज की वजह से होती है। तो इसका एक्सप्लेनेशन जान लेते हैं कि क्यों ऐसा होता है। At room temperature in pure intrinsic semiconductor, तो प्योर इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में क्या होती है, एन और पी साइड इक्वल होती हैं, यानी कि ओवरऑल वो न्यूट्रल होता है। Number of Negative charge is equal to positive charge equal होता है। Hence at room temperature no free electrons are available for conduction. तो आप जानते हैं कंडक्शन किस वजह से होती है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स की वजह से होती है। तो रूम टेम्परेचर पर क्योंकि नेगेटिव चार्ज और पॉजिटिव चार्ज इक्वल होता है, लिहाजा कंडक्शन नहीं होगी। तो अब हम क्या करते हैं, if the temperature is increased, अगर हम टेम्परेचर इंक्रीज कर दें, covalent bonds will break and electrons will be freed. Covalent bonds क्या करेगा, ब्रेक करेगा, क्योंकि जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो एटम्स को एनर्जी मिलेगी, क्योंकि जो टेम्परेचर होता है वो is the measure of thermal average kinetic energy होता है। तो temperature is directly proportional to kinetic energy होता है। तो जितना जितना जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज करेगा तो जो एटम्स हैं उनकी काइनेटिक एनर्जी में क्या होगा, इंक्रीज होगा। जितना काइनेटिक एनर्जी में इंक्रीज होगा तो उनकी जो कोलिजन है वो भी क्या हो जाएंगी, ज़्यादा हो जाएंगे, और एक टाइम और ऐसा ऐसा उनका जो कोवलेंट बॉन्ड क्या हो जाएगा, ब्रेक कर जाएगा। And electrons will be freed, और इलेक्ट्रॉन्स आज़ाद हो जाएंगे। Each electron will leave behind a hole, क्योंकि वो आज़ाद हो गए तो फिर वो क्या करेंगे, अपनी जगह छोड़ के दूसरी जगह पे ट्रांसफ़र हो जाएंगे। तो यहाँ से वो निकला तो यहाँ पे क्या क्रिएट हो जाएगा, होल क्रिएट हो जाएगा। तो फिर क्या होगा, जो दूसरा इलेक्ट्रॉन होगा वो आके इस स्पेस को फिल करेगा और उसकी जगह पर क्या हो जाएगा, होल क्रिएट होगा। और इस तरह ये प्रोसेस क्या होता है, ये कंटिन्यू होता है। The process will continue and charge flows through intrinsic semiconductor. Thus its conductivity is only due to the breaking of covalent bonds. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है for MCQ point of view से। A pure semiconductor has a finite resistance. Pure semiconductor में जो रेजिस्टेंस होती है वो फाइनाइट होती है, विच डिक्रीजेज विद टेम्परेचर। तो रूम टेम्परेचर पे उसकी रेजिस्टेंस ज़्यादा होती है, जैसे जैसे टेम्परेचर कम करते हैं तो रेजिस्टेंस क्या होती है, कम होती चली जाती है। That's why semiconductor have negative coefficient of temperature of resistance, क्योंकि जो पॉजिटिव जिनका कोफिशिएंट होता है उनकी रेजिस्टेंस टेम्परेचर के साथ इंक्रीज होती है, लेकिन यहाँ पर जो रेजिस्टेंस है वो टेम्परेचर के साथ डिक्रीज होती है, लिहाजा हमने इसको नेगेटिव कोफिशिएंट हमने इसको असाइन किया हुआ है। तो न, पांचवा एमसीक्यू है हमारा, in a PN junction the barrier potential offers opposition to only majority carriers in both regions. इसका फर्स्ट है वो ऑप्शन है। सेकंड ऑप्शन है minority carriers in both regions, C option electrons in N region और डी है होल्स इन पी रीजन। तो वो पूछ रहा है कि पी एन जंक्शन में जो बैरियर पोटेंशियल है वो अपोजिशन ऑफर करता है, तो वो मेजॉरिटी कैरियर्स को अपोजिशन ऑफर करता है, माइनॉरिटी कैरियर्स को ऑफर नहीं करते, क्योंकि जो माइनॉरिटी कैरियर्स होती हैं वो पास ऑन कर जाती हैं, वो बैरियर को क्रॉस कर जाती हैं, जिसको हम लीकेज करंट भी कहते हैं कि वो जो माइनॉरिटी कैरियर्स की वजह से जो करंट प्रोड्यूस होता है उसको हम लीकेज करंट भी कहते हैं। तो इसकी एक्सप्लेनेशन है, the depletion layer has negative charge in P type, क्योंकि दो साइड्स होती हैं तो जो उसका जो नेगेटिव साइड होती है वो किस में होती है, पी टाइप में होती है, और जो पॉजिटिव साइड होती है वो एन टाइप में होती है। In P region holes are majority carriers और इलेक्ट्रॉन्स क्या होती है, माइनॉरिटी कैरियर्स होती हैं। इसी तरह एन रीजन में इलेक्ट्रॉन्स मेजोरिटी कैरियर्स होती हैं और होल्स क्या होते हैं, माइनॉरिटी कैरियर्स होती हैं। When an electron जो वो क्योंकि वो मेजोरिटी कैरियर्स में है, from N region tries to cross the junction, तो वो क्या करेगा, वो जंक्शन को क्रॉस करने की कोशिश करेगा, यानी कि वो एन पे मौजूद है तो वो जाने की कोशिश करेगा पी साइड पे, और पी साइड पे पोटेंशियल बैरियर का नेगेटिव वो पार्ट मौजूद है। The negative charge of the barrier opposes the electron and electron is stopped by this barrier negative plate. तो इलेक्ट्रॉन अगर वो ट्राई करता है दूसरी साइड पे जाने के, क्योंकि पी साइड में पोटेंशियल बैरियर का नेगेटिव पोर्शन मौजूद है, तो नेगेटिव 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 को क्या करता है, रिपेल करता है। इस वजह से वो फिर क्या करेगा, वो क्रॉस नहीं कर पाएगा। तो इस तरह potential barrier majority charge carriers को रेजिस्टेंस शो करता है, वो उनको जाने नहीं देगा, ब्लॉकेज बना देगा। तो एमसीक्यू नंबर सिक्स है, which of the following is the property of covalent crystals. तो आप जानते हैं आयनिक क्रिस्टल्स भी होती हैं, मेटालिक क्रिस्टल होती हैं, तो बॉन्ड के लिहाज से जो क्रिस्टल्स बनते हैं उसके डिफरेंट टाइप्स होती हैं। तो यहाँ पे हम वो बात कर रहे हैं कोवलेंट क्रिस्टल्स की, कि कोवलेंट क्रिस्टल की कौन सी प्रॉपर्टी नहीं होती। पहला हाई मेल्टिंग पॉइंट, दूसरा गुड कंडक्टर, तीसरा डायरेक्शनल बॉन्ड और चौथा high latent heat of fusion. इन चार ऑप्शन वो पूछ रहा है कि which of the जो इसकी प्रॉपर्टी नहीं है, तो इसका आंसर है गुड कंडक्टर, ये गुड कंडक्टर नहीं होते। तो इसके रीजन भी नीचे पढ़ लेते हैं। Covalent crystals are those in which each atom is covalently bonded to nearest neighbors because there are no delocalized electrons. तो यहाँ पर डीलोकलाइज्ड इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते, यानी कि फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते। फ्री इलेक्ट्रॉन्स को आप डीलोकलाइज्ड इलेक्ट्रॉन्स भी कहते हैं। तो क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स की वजह से कंडक्टिविटी होती है, लिहाजा फिर ये इलेक्टिविटी कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि ये पोल्स की वजह से क्रिएट होती हैं, शेयरिंग की वजह से इलेक्ट्रॉन्स वो क्रिएट होती हैं, तो पोल्स क्रिएट हो जाते हैं, तो यहाँ पर डीलोकलाइज इलेक्ट्रॉन्स होती हैं, तो लिहाजा ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं कर सकते। नेक्स्ट है वैंडर वाल्स क्रिस्टल्स। अब देखिए जिस तरह पीछे कोवलेंट क्रिस्टल्स की बात हुई है, यहाँ पर वैंडर वाल्स क्रिस्टल की बात हुई है। Van der Waals crystals are very hard, क्या वो वेरी हार्ड होती हैं, नॉन वोलाटाइल होती हैं, ऑफ हाई मेल्टिंग पॉइंट होती है, या नन ऑफ the above होता है। तो देखिए जो नॉन वोलाटाइल होती हैं, वो नॉन का मतलब होता है नहीं, वोलाटाइल का मतलब, मतलब होता है वेपराइज, वेपराइज होना। तो इसका यह, ये मतलब होता है कि ये वेपराइज में कन्वर्ट नहीं होता।
इसका ऑप्शन, इसका आंसर है नन ऑफ these. क्यों नन ऑफ द अबव है? क्योंकि जो वैन डर वाल्स जो क्रिस्टल्स होते हैं इसमें जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है वो वेरी वीक होती हैं। तो जब वेरी वीक होंगे तो उनको तोड़ना भी आसान होता है, लिहाजा वो हार्ड नहीं होंगे, क्योंकि फोर्स, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन उनकी वीक है तो लिहाजा उनको वेपोराइज करना ईजी है, तो इसलिए नॉन वोलाटाइल नहीं हो सकते। तो चूँकि उनका वो फोर्स अट्रैक्शन वीक है लिहाजा उनका मेल्टिंग पॉइंट भी क्या होगा, कम होगा, क्योंकि ये सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं मेल्टिंग वो उसकी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन पे। जितनी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा होगी उतना ही वो उसको वो वो उतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है, उतना ही वो उसको वेपराइज करना डिफिकल्ट होता है। तो इसकी रीज़न ये है the van der Waals forces are the weakest forces of the chemical forces. तो जितनी भी फोर्सेज होती हैं चाहे आयनिक हो, कोवलेंट हो, मेटेलिक हो, वैन डर वाल्स सबसे वीक फोर्स होती है। तो एमसीक्यू नंबर 8 है, a gas of free electrons is present in ionic crystals, covalent crystals, molecular crystals या मेटेलिक क्रिस्टल्स। तो जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स का वर्ड किसके साथ अटैच होता है? मेटेलिक क्रिस्टल्स के साथ, क्योंकि मेटल्स में वो समंदर होता है फ्री इलेक्ट्रॉन्स का। Van der Waals forces between atoms and between molecules arise from. तो हमें इस एमसीक्यू में पूछा गया कि वैन डर वाल्स फोर्सेस जो होती है वो कैसे जनरेट होती हैं? सिमेट्रिक चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन की वजह से क्रिएट होती हैं, एसिमेट्रिक की वजह से होती हैं, इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफर की वजह से होती हैं या इलेक्ट्रॉन के शेयरिंग की वजह से होती हैं। तो जो इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है तो वो होता है आयनिक बॉन्ड में। इलेक्ट्रॉन शेयरिंग किस में होती है? वो होती है कोवलेंट बॉन्ड में। तो ये होगा एसिमेट्रिक चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन में, क्योंकि यहाँ पर पोल्स क्रिएट होते हैं। तो इसकी एक्सप्लेनेशन भी नीचे वो पढ़ लेती हैं। The van der Waals forces arises from the attraction or repulsion of molecule due to the unequal. देखिए क्योंकि अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन इलेक्ट्रॉन्स के जिसकी वजह से ये है वो जनरेट हो रहा है, अराइज हो रहा है, तो अनइक्वल के लिए हम कौन सा वर्ड यूज करती हैं? एसिमेट्रिक। अगर इक्वल होता तो फिर हमने करना था सिमेट्रिक। तो ये अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की वजह से वो अराइज होती है, इसलिए ये एसिमेट्रिक चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन की वजह से अराइज होगी। तो आज का हमारा लास्ट एमसीक्यू है, MCQ number 10, a solid that is not transparent to visible light. Transparent क्या होता है? ट्रांसपेरेंट वो होता है जिसमें से लाइट पास नहीं करती, यानी कि वो सॉलिड जिसमें लाइट पास नहीं करती, and whose electrical conductivity increases with temperature is formed by.
तो दो कंडीशन है, एक तो उसकी वो ट्रांसपेरेंट है, मतलब उसमें से वो ट्रांसपेरेंट नहीं है, क्योंकि जो ट्रांसपेरेंट होता है उसमें से लाइट पास करती है, तो ये ट्रांसपेरेंट नहीं है। सॉरी, मैंने वो पहले वो गलती से बोल गया कि ट्रांसपेरेंट का मतलब है लाइट पास नहीं करना, ट्रांसपेरेंट का मतलब होता है लाइट पास करना, तो ये नॉट ट्रांसपेरेंट है, मतलब इसमें से लाइट पास नहीं करती। दूसरी है उसकी जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है वो इंक्रीज करती है जैसे जैसे हम टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं। अब देखिए ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग एमसीक्यू और काफ़ी एक्सप्लेन करने वाला एमसीक्यू, तो इसलिए ये आपको बताना यहाँ पर डिटेल से ज़रूरी है। तो अब देखिए जो इसका वैसे आंसर है वो है कोवलेंट बॉन्डिंग। तो बाकी जो तीन है, मेटेलिक बॉन्डिंग में फ्री इलेक्ट्रॉन्स की बहुतात होती है, आयनिक बॉन्ड में भी फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और वैन डर वाल्स बाइंडिंग में भी फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो यानी कि ये तीनों ऑप्शंस में ये इनकरेक्ट हैं। हालांकि वो कह रहा है कि electrical conductivity increase in temperature होती है, तो इंक्रीज इन टेम्परेचर के साथ इनकी जो कंडक्टिविटी वो डिक्रीज हो जाती है। कैसे डिक्रीज होती है? आज आप देखिए जैसे जैसे हम इसको टेम्परेचर इसका इंक्रीज होगा तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स फ्री इलेक्ट्रॉन्स इस फॉर एग्जांपल ये बर्तन में या लैटिस में मौजूद है, तो ये क्या करेंगे, ये इनकी काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज हो जाएगी। तो ये जब इनकी काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होगी तो फिर क्या होगा, इनकी कोलिजन्स आपस में बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी। तो अब जब इनकी कोलिजन्स बढ़ जाएंगे तो जो इलेक्ट्रॉन है, करंट कैसे फ्लो होता है, पर्टिकुलर फिक्स पाथ में वो जब मूव करता है, तो अगर इलेक्ट्रॉन फिर फिक्स पाथ में मूव नहीं कर पाएगा, स्ट्रेट लाइन में मूव नहीं कर पाएगा ऐसे। क्यों? क्योंकि जैसे इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है यहाँ पे आएगा उसको कोलिजन के साथ वो यहाँ पे चला जाएगा, तो यहाँ से उसको कोलिजन होगी तो वो नीचे आ जाएगा, यहाँ से कोलिजन होगी तो यहाँ पे चला जाएगा, यहाँ से होगी तो यहाँ पर, तो ऐसे वो क्या करेगा, ऐसे ऐसे वो मूव करता रहेगा, वो फिक्स पाथ में मूव नहीं करेगा। और करंट हमेशा किस वजह से प्रोड्यूस होता है, फिक्स पाथ में मूव करने की वजह से। तो जैसे जैसे टेम्परेचर जितना ज़्यादा इंक्रीज होगा उतनी ज़्यादा कोलिजन ज़्यादा हो जाएंगी, तो इलेक्ट्रॉन्स फिक्स पाथ में मूव नहीं कर पाएंगे, तो लिहाजा इनकी कंडक्टिविटी क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है, और इनकी जो रेजिस्टेंस है वो क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। तो यही तो वजह है कि इनका जो जो टेम्परेचर कोफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस है वो क्या होता है, वो पॉजिटिव होता है। तो क्योंकि इनकी जो रेजिस्टेंस है वो इंक्रीज होती है with the increase in temperature, तो जब इनकी रेजिस्टेंस इंक्रीज होगी तो लिहाजा इनका जो वो कंडक्टिविटी वो क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। आप जा आ जाते हैं कोवलेंट बॉन्ड्स पे, क्योंकि कोवलेंट बॉन्ड में पीछे हमने वो डिस्कस एक एमसीक्यू में किया है कि यहाँ पर जो रूम टेम्परेचर पर में फ्री इलेक्ट्रॉन्स मौजूद नहीं होते। तो जैसे जैसे हम इसको हीट अप करें, टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो वो जो कोवलेंट बॉन्ड्स क्या करेंगे, वो ब्रेक होना शुरू हो जाएंगे। जैसे ब्रेक होना शुरू होंगे तो उनके जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स क्या हो जाएंगे, इंक्रीज हो जाएंगे। तो लिहाजा इनकी फिर कंडक्टिविटी क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाएगी, क्योंकि टेम्परेचर इंक्रीज करने के साथ पहले वो कैद थे, जैसे उनको टेम्परेचर मिलेगा वो क्या हो जाएंगे, आज़ाद हो जाएंगे। जैसे ही वो आज़ाद होंगे तो वो फिर कंडक्टिविटी में अपना मेजर रोल वो वो पार्टिसिपेट वो प्ले करेंगे। तो ये था हमारा लेक्चर नंबर वन। इसमें हमने दस M C Qs with explanation हमने वो स्टडी की हैं। तो देखिए बात यह है कि सारे जो एम सी क्यू वाले जो लेक्चर्स हैं वो आपको यूट्यूब में ढेरों मिल जाएंगे। तो आपका ये सवाल है कि आप मेरे चैनल पे क्यों आएँ, तो बाकी चैनल को आप देख लें कि बाकी चैनल जो होते हैं वो सिर्फ हम एम सी क्यू के आंसर अब आपको बताते हैं। जिस तरह मैंने पूरी जो एक्सप्लेनेशन आपको यहाँ पे लिख के बताई हुई है वो ऐसा नहीं करते, वो जस्ट आपको क्या करते हैं, ये एम सी क्यू दिया और उसका आपको आंसर बता दिया, बस काम ख़त्म। उसकी आपको रीज़न नहीं बताते कि ये चीज़ ऐसी क्यों होती है। तो मैं आपको विद रीज़न बता रहा हूँ क्योंकि इसमें हमारे कंसेप्ट भी क्लियर हो जाए हो रहे हैं साथ साथ, और आपके साथ साथ एमसीक्यू की प्रैक्टिस भी हो जाएगी। तो ये बहुत अच्छा मेथड, ये मुझे कल ही मुझे से वो याद आया, इसमें मैंने वो सोचा कि ऐसा क्या नया किया जाए कि हमारी तैयारी और अच्छी तरह हो जाए। तो इसलिए मैंने वो आप जो पिछली जो लेक्चर सीरीज़ स्टार्ट हो रही थी उसको अब मैंने ख़त्म करके अब मैंने ये पैटर्न को मैंने अडॉप्ट किया है। तो आपकी सजेशन मुझे चाहिए होंगी कि हम किस तरह मज़ीद अपनी जो चैनल को इम्प्रूव कर सकती हैं और आपकी हेल्प आउट मैं कर सकता कर सकता हूँ प्रेपरेशन के लिए। तो आपने अपने जो कमेंट है वो मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताने हैं आपके सजेशंस के मुताबिक फिर मैं इसको मज़ीद मॉडिफाई करूँगा क्या ये मेथड अच्छा है या, या और कौन सा मेथड मैं आपको वो आपके लिए यूज़ करूँ। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें तो इससे मेरी हौसला अफजाई होगी और मैं मज़ीद अच्छी अच्छी आपको वीडियोस बनाऊंगा। और इंशाअल्लाह ताला यहाँ पर आपको पूरी पीपीएससी की तैयारी फ्री ऑफ कॉस्ट आपको यहाँ पे करने को मिलेगी। तो वीडियोस को लाइक भी करें, कमेंट भी करें और शेयर भी करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर पे, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।